कोरोना काल में प्रधान मंद्री मोडी ने गरीबो को नियमित मिलने वाले राशन के साथ निशुल्क अनाज देने की होशना की थी जिसमें अप्रेल में चावल दाल, मैं में चावल और चना, जून में चावल बाटना था फिर जुलाई में गेहु चावल और चना निशुल्क प्रती रक्ती पांच किलो मिलना था नवंबर तक नियमित राशन के साथ अलग से निशुल्क अनाज बाटने की योजना है लेकिन गरीबों की थाले के निवालों पर ही अब डाका डाल दिया गया है योजना के तहित अब्दुल्ला गंच ब्लॉक के लिए 97 राशन दुकानों को 7757 कुटल गेहु एक हजार 949 कुटल चावल और 411 कुटल चना आया था लेकिन ये बटा ही नहीं इसकी कीमत 2 करूर बताई जा रही है बताई जा रहा है कि खाद अधिकारी और सेल्समेन ने मिलकर इस फरजी वाड़े को अंजाम दिया है मार्च से लेके अपरेल से अक्टूबर के बीच में आपको कितने महीने का फ्री राशन मिला है चार महीने और इसके अलावा अभी तक नहीं मिला है सिर्फ चार महीने मिला है वो इसकी जाज कर रहे है मेरी जो जानकारी है उसमें यह है कि ओद लुद्ला गंज के कुछ दुकानों पर जो माल था कुछ दुकानों पर समय पर नहीं पहुँच पाया था तो दो महने का सामग्री एक साथ दी हुई है जो निसल्क सामग्री थी वो लोगों को निसल्क दी हुई है और जो एक रुप्र को गया हूँ एक रुप्र को रुप्र को रुप्र को चावल था वो उसी साथ से दिया हुआ है खेंद लोगों को जो निशुक्त सामक जी घए आगस्त में मिलना ठीए था तो माल दुकान पर गुशुकर करना कि कुछ ना पहूंस पानी ही कारणी श ही लिख रिख महले और किया गल निशुक्त में निशुक्त दिया अप्रेल से लेके अक्टूबर तक आपको कितने महीने का गल्ला फिरी में मिला है दो महीने बीच में आपको गल्ला फिरी में नहीं मिला है पेसे से मिलता था कितने किलो मिलता था 35 किलो रायसें से अजय गोहिल की रिपोर्ट